हेलो एवरीबॉडी तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब अच्छे से होंगे। आज हमारे पास आया है 12 प्रो मैक्स। कस्टमर का कहना है कि इसका कैमरा थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा, तो हम इसको डिसेंबल करके फ्रंट से इसका कैमरे को पूरी तरह अच्छे से साफ़ करेंगे। तो मिलते हैं वीडियो के साथ। तो सबसे पहले ये एक iPhone को डिसेंबल करने के लिए ये मशीन आती है एक। इससे आप iPhone का आपके पास कोई भी सभी लेटेस्ट मॉडल हो, आप उसको ईजिली जो है डिसेंबल कर सकते हैं। ये इसमें एडजस्टमेंट के लिए यहाँ पे इन्होंने होल दिए हुए होते हैं कि आपको कौन सा इस्तेमाल करना है। वो मॉडल के हिसाब से रहता है कि आपको कौन सा मॉडल आप ओपन कर रहे हैं। अलग अलग मॉडल के लिए ये अलग अलग होती है। तो हमने इसको अच्छे से इसके जो स्क्रू को हमने सेट कर लिया है। उसके बाद हम इसको अभी डिसेंबल कर रहे हैं। सबसे पहले हम इसके स्क्रू जो है वो ओपन कर रहे हैं। वीडियो को पूरा फुल वॉच करना और ध्यान से देखना। इस वीडियो को देखने के बाद आपके पास कोई भी iPhone आ जाए, आपको उसको बहुत ही ईजिली आसानी से आप उसको खोल पाएंगे अपनी खुद अपनी शॉप पर ही। स्क्रू को करने के बाद आपको इसको टाइट करना है थोड़ा। वीडियो को पूरा फुल ध्यान से देखना दोस्तों। ये हल्का सा हम इसके अंदर लिक्विड लगा देते हैं, फाल्कन जिसके हम देसी भाषा में हम फाल्कन कह देते हैं। हम थोड़ा सा उसको साइड में लगाएंगे ताकि वो अपनी ग्लू आसानी से छोड़ दे। हम धीरे धीरे से इसको थोड़ा थोड़ा टाइट करते जाएंगे और वो हल्के से हमारा कॉम्बो जो है ऊपर की तरफ बाहर की तरफ जो आना वो शुरू हो जाएगा। तो हल्के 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 से हम इसको करेंगे, यहाँ के हम इसको टाइट करते जाएंगे, जो हमारा कॉम्बो है वो बाहर की तरफ आना शुरू हो जाएगा। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको घुसा लेते हैं कागज़ को, क्योंकि ये इसका ग्लू है वो आसानी से वो थोड़ा छूट जाए। हल्के हल्के से आप वीडियो को ध्यान से देखना। हाँ, अभी थोड़ा हो चुका है, इसने अपनी जगह से जो है फोल्डर को ग्लू ने अपनी जगह से छोड़ दिया है। तो हम अभी सेट को बाहर निकालेंगे। हमारा कॉम्बो थोड़ा बाहर आ चुका है। हम ईज़िली हम इसको अभी नाखून की मदद से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं मशीन को इसको साइड में रख देता हूँ।
आपको बहुत ही सावधानी से काम करना है, क्योंकि इनमें जो होते हैं iPhone, इनमें आपको खासकर पत्तों का बहुत ध्यान रखना होता है कि क्योंकि कई बार कोई ब्रेकेज हो जाती है किसी भी पत्ते में तो बहुत दिक्कत आ जाती है। तो हम सबसे पहले इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट कर देते हैं। अभी उसके बाद हम इसका डिस्प्ले जो है वो अलग कर देंगे, क्योंकि हमने इसको बैक कैमरे जो है उनको हमने साफ़ करना है। कस्टमर का यही इशू है कि इसमें क्लैरिटी उसकी नहीं आ रही। एक्चुअली ये सेट हमारे पास कैमरे चेंज होने के लिए आया था, तो हमारे पास कैमरे भी अवेलेबल थे, लेकिन हम पहले ऐसी ट्राई करके देखेंगे अगर इसी कैमरे में बात बन जाए और ओरिजिनल के ओरिजिनल भी रह जाएंगे और कुछ चेंज भी सेट में नहीं होगा, नहीं तो पर कैमरा इशू का जो है मैसेज वो आना स्टार्ट हो जाता है। तो हम कैमरे हमने बाहर निकाल ली है दोस्तों, तो हम इसको अभी अच्छे से साफ़ कर देंगे। और एक बात और बताना चाहते हैं दोस्तों कि आपको जिस चीज़ से भी आप कैमरे को साफ़ करेंगे तो आपको उसमें लिक्विड से किसी से भी साफ़ नहीं करना है, क्योंकि अगर लिक्विड से आप साफ़ करोगे तो आपका कैमरा वो साफ़ तो हो जाएगा, लेकिन उसके अंदर जो है वाटर वगैरह जाने का डर रहता है, तो फिर वो लेंस ख़राब हो जाता है। तो इसको आपको खाली कोई भी सूखी चीज़ हो उसी से ही आपको साफ़ करना है। अपने बड्स से इसको साफ़ कर दिया है, अभी थोड़ा हम अंदर से इसको अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे और फिर उसके बाद फ़ोन को चला कर देखेंगे कि इसकी क्लैरिटी हो वो कैसी हो चुकी है। तो सबसे पहले हम इसको अच्छे से साफ़ कर देते हैं। बिल्कुल जो भी डस्ट है हम इसके अंदर से सारी निकाल लेते हैं वो। अच्छे से हम इसको क्लीन कर देते हैं। थोड़ा टाइम लग जाएगा, उसका कोई इशू नहीं है, लेकिन काम अच्छा होना चाहिए दोस्तों। हमारे पास iPhone की सभी रिपेयर अवेलेबल होती है। हमारी नई नई वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्त के साथ शेयर ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपके पास बड्स नहीं है दोस्तों तो आप एक वाइट वाइट कपड़ा भी आता है, आप उसके साथ भी इसको साफ़ कर सकते हैं ईज़िली, कोई इशू नहीं है। बस ध्यान आपको ये रखना है कि जिस चीज़ से भी आप इसको साफ़ कर रहे हो वो गीला नहीं होना चाहिए, उसको वाटर नहीं लगा होना चाहिए, क्योंकि अगर आप गीली चीज़ से, अगर वाटर वाली चीज़ से इसको साफ़ करेंगे तो बाहर से तो इसका लेंस जो है वो साफ़ हो जाएगा, लेकिन वो जो वाटर होगा वो कैमरे के लेंस के अंदर चला जाएगा और वो ब्लर मारने लग जाएगा, फिर उसकी क्लैरिटी बिल्कुल भी नहीं आएगी। उस केस में फिर आपको कैमरे चेंज ही करने पड़ते हैं।
तो हमने इसको अच्छे से साफ़ कर दिया है। तो अभी हम इसको लगाकर इसको हम चेक करके देखते हैं कि इसकी क्लैरिटी में आपको कितना फ़र्क देखने को मिल रहा है। तो हम इसको भी जो आता है फेस आईडी पत्ता, इसको भी हम साफ़ कर देते हैं। फोल्डर को भी हम अच्छे से साफ़ कर देते हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ डस्ट लगी रह जाएगी तो वहाँ पे फिर इसकी क्लैरिटी है वो नहीं आपको आएगी, इसलिए हम इसको अच्छे से क्लीन कर देंगे। अभी हम फोल्डर को लगाकर चेक करके देखते हैं कि इसका कैमरा जो है वो कितना साफ़ हुआ। हम लगाकर इसको चेक करके देखते हैं अभी। तो चलिए सेट को ऑन कर लेते हैं। ऑन करके हम इसको देखते हैं। तो चलो हमारा मोबाइल जो है वो अभी ऑन हो रहा है। तो हम इसका अभी जो लॉक है, लॉक ओपन करके हम इसका कैमरा चेक करके देखते हैं कि हमारे कैमरे कितने साफ़ हुए। ये देखो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन जो हमारे कैमरे थे वो सक्सेसफुली हो चुके हैं और आप इसके पिक्सल भी चेक करके देख सकते हैं, कोई भी इशू बिल्कुल भी नहीं है। हमारे जो कैमरे थे वो पूरे साफ़ हो चुके हैं। तो चलिए हम इसको भी थोड़ा फिर एक बार ओपन करते हैं और थोड़ा फिर इसको हम फ़ोन मोबाइल को साफ़ करेंगे फ्रेम को, और उसके बाद दोबारा जो है वो फिट कर देंगे। मैं फिर से बैटरी डिस्कनेक्ट करता हूँ और फोल्डर को रखता हूँ साइड में, और हम इसकी जो फ्रेम होती है उसको साफ़ कर देंगे, क्योंकि डस्ट जाने की वजह यही रहती है कि फ्रेम में कई बार कोई जगह होती है कहीं से बन जाती है तो उससे फिर डस्ट जो है वो फ़ोन के अंदर जानी शुरू हो जाती है। इसमें काफ़ी डस्ट लगी हुई है क्योंकि ऑलरेडी किसी मैकेनिक भाई ने पहले इसको ओपन किया होगा इसी सिलसिले में। तो हम अभी इसको अच्छे से क्लीन करके साफ़ कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास इसकी जो होती है फोल्डर फिटिंग की जो ग्लू आती है वो हमारे पास नहीं है, तो हम इसको वैसे ही फिटिंग करेंगे। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप उसी से ही फिट करें, क्योंकि उससे फोल्डर सेफ रहता है और उसकी फिटिंग भी अच्छी रहती है। बाहर की तरफ जो फोल्डर है, जैसे iPhone बाहर की तरफ आ जाता है वैसे बाहर नहीं आता उससे। हम फोल्डर को भी अच्छे से साफ़ कर देंगे, जो डस्ट इसके ऊपर लगी हुई है हम उसको भी अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे दोस्तों।
ये सक्सेसफुली अच्छे तरीके से हमने इसको साफ़ कर दिया है और अब हम इसको दोबारा से फिट करेंगे। पहले हम डिस्प्ले के पत्ते लगाएंगे स्पीकर का, और उसके बाद आपको बैटरी का पत्ता लगाना है। आपको डायरेक्ट बैटरी पहले इंसर्ट नहीं करनी दोस्तों, क्योंकि ऐसी दिक्कतें आ जाती है कि मोबाइल जो iPhone है बहुत जल्दी वो शॉर्ट हो जाता है। तो बैटरी का आपको खास ध्यान रखना है खोलते वक्त। आपको इसको अच्छी तरह से बिठा लेना है पहले ऊपर की तरफ से, और फिर साइड से इसको आराम से हल्के हाथों से आपको दबाना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है आपको। तो चलिए हम इसके जो हमारे पास स्क्रू है हम उसको दोबारा से लगाते हैं, क्योंकि फिर उसके साथ क्या होता है कि फोल्डर जो है बाहर नहीं आएगा। हम दोनों स्क्रू जो है वो उसके साथ लगा देते हैं। ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं दोस्तों, और वीडियो को शेयर करें अपने किसी भी दोस्त के साथ, क्योंकि जो नए मैकेनिक होते हैं उनको वीडियो देखकर सीखने में बहुत आसानी होती है। जो पुराने मैकेनिक भाई होते हैं उनको तो पता ही होता है कि नए जो होता है काम सीखने वाला उसकी मदद हो जाती है दोस्तों। तो हम इसके जो स्पीकर है उसको भी अभी अच्छे से साफ़ कर देंगे, जो डस्ट वगैरह है वो भी पूरी निकल जाएगी। वो बिल्कुल ही जो साफ़ है वो हो चुकी है। आप देख सकते हैं लेंस की क्लैरिटी चेक कर सकते हैं दोस्तों कि एक भी डस्ट जो आपको है वो इसके अंदर देखने को नहीं मिली। तो हम चलिए इसका लॉक खोल कर इसका कैमरा चेक करके देखते हैं। तो ये देख सकते हैं आप दोस्तों, एक नंबर बिल्कुल नीट ही नीट एंड क्लीन कंडीशन में, ये देख सकते हैं आप, कोई ब्लर नहीं। तो चलिए मिलते हैं भी दोस्तों बहुत ही जल्द एक और नई वीडियो में।